व्रिश्चिक राशिवालों लेकिन दोस्तों, आने वाले अगले दो दिनों के अंदर यह घटना हर हाल में होकर रहेगा, इसे मजाक समझने की गलती भूलकर भी मत करना जो होगा, सुनकर होश खो बैठोगे. आने वाले अगले 48 घंटे का समय यानि कि अगले दो दिनों का समय आप सभी के घर में भगवान का आशीरवाद पढ़ने वाला है देवी का आशीरवाद पढ़ने वाला है इस नवरात्री खत्म होने से पहले आप सभी के जीवन यह घटना हर हाल में होकर रहेगा लेकिन इसके लिए आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा तभी यह चमतकारी घटना आप सभी के जीवन में होने वाला है दोस्तों जो आज अंत तक दिखेगा वह माला माल हो जाएगा और जो इस वीडियो को मजाक समझ कर नजर अंदाज कर देगा अंत तक नहीं दिखेगा वह जीवन भर पच्चताएगा जी हाँ दोस्तों क्योंकि आज कल वीडियो का निर्मान ग्रह गोचर के आधार पर किया गया है जो की 100% से ठीक है और हम फुल गारंटी लेते हैं कि यह वीडियो देखने के बाद आपका जीवन बदल जाएगा बस जो बात आपको बताएंगे उसे ध्यान से समझना है और अपने जीवन में उप्योग करना है जी हाँ दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं प्यार भक्त हैं सर्व प्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन, सच्चे हरदय भाव से जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा माता रानी का सीधा आशीरवाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा इस वीडियो में हम आपको एक बहुत बड़ी खुशखबरी देने वाले हैं यह योग बार बार नहीं बनता, इसलिए आप बहुत ही किस्मत वाले हैं, जो यह योग आपकी कुंडली में बना है हम आपको इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखने के लिए नहीं कहेंगे, लेकिन जो नहीं देखेगा, वह पच्चताएगा, और जो देखेगा, वह माला माल हो जाएगा आने वाले 48 घंटे आपके लिए बहुत प्रकार के सुख लेकर आएंगे आपके मन में यह सवाल गूंज रहा होगा कि आखिर ऐसी कौन सी खुशखबरी हमारे भाग्य में लिखी है इश्वर ने हमारी प्रार्थना कैसे सुन ली इन सभी सवालों के जवाब आपको आज के इस वीडियो में मिलेंगे तो अपने दिमाग को शांत रखें और वीडियो को अंत तक देखें अगर आपको खुशखबरी नहीं मिली तब हमसे कहिए अगले 48 घंटे के अंदर दो बड़ी खुशखबरी आपका इंतजार कर रही है कहते हैं कि समय से पहले और भाग्य से ज्यादा किसी को कुछ नहीं मिलता है जब आपका समय आएगा तभी आपको मिलेगा लेकिन कुछ लोग अपने भाग्य का लिखा भी प्राप्त नहीं कर पाते हैं इसलिए हमने यह वीडियो खास तोर से बनाया है अब मत कहना कि हमारी किस्मत खराब है क्योंकि भगवान का फैसला कभी गलत नहीं हो सकता अगर यह भविश्यवानी सच नहीं हुई तो हम भविश्यवानी करना बंद कर देंगे हम जो भी जानकारियां देते हैं वह सभी ग्रह गोचर पर आधारित होती हैं और बिलकुल सटीक होती है मेरी भविश्यवानी ब्रह्मा जी के कलम के समान है इसे कोई जुठला नहीं सकता अगले 48 घंटे में आपका बंद किस्मत का ताला खुलने वाला है यह चमतकार न्याय के देवता भगवान शनीदेव जी करने वाले हैं आपको अपनी आँखों पर यकीन नहीं होगा लेकिन यही सत्य है आज की वीडियो में हम आपके लिए कुछ ऐसी जानकारी लेकर आए हैं जिसे जानकर आप खुशी से नाचने लगेंगे पहले जैसी आपकी नहीं रहेगी अब आप पहले से कई गुना बहतर जिन्दगी जीने वाले हैं आपको खुद अपनी आँखों पर विश्वास नहीं होगा कि आपके जीवन में इतना बड़ा बदलाव कैसे हो रहा है आपके उपर इश्वर का हाथ है इसलिए आपके जीवन में यह बदलाव आ रहा है आपने पिछले जन्मों में जरूर पुन्य का काम किया होगा तभी भगवान शनी देव जी इस जन्म में आपको फल दे रहे हैं दिल का दर्वाजा खोल कर देखिए और दिल खोल कर लीजिए क्योंकि ऐसा मौका बार-बार नहीं मिलेगा इस मौके को हाथ से जाने मत दीजिए पूरी कुंडली का विशलेशन करने के बाद ही यह वीडियो तैयार की गई है आपका दायत्व बनता है कि आप इस वीडियो को एक लाइक करें और कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा के साथ जय शनिदेव महराज जरूर लिखें इससे आपका आने वाला भविश्य शुभ रहेगा और भगवान शनिदेव जी की कृपा दृष्टी हमेशा आपके उपर बनी रहेगी भगवान शनिदेव जी के लिए एक प्यारा सा कमेंट जरूर लिखें आईए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि भगवान शनिदेव जी आपके बंद किसमत के ताले कैसे खोलने वाले हैं और कौन-कौन सी खुश्खबरी आपको देने वाले हैं ध्यान से वीडियो को अंत तक देखिएगा जैसा कि आपने सुना है भगवान शनिदेव जी आपकी बंद किसमत के ताले खोलने वाले हैं यह बात बिलकुल सत्य है क्योंकि भगवान शनिदेव जी का फैसला कभी गलत नहीं हो सकता आने वाले 48 घंटे में आपको एहसास होगा कि सच में हमारा बंद किसमत का ताला खुल चुका है आपके अंदर एक अलग ही जोश और जुनून दिखाई देगा अगले 48 घंटे में कोई भी बाधा या परेशानी आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएगी और आप निरंतर अपने जीवन में आगे बढ़ते रहेंगे जहां आपको घबराहट या परेशानी हो वहां भगवान शनीदेव जी को याद करें इससे आपके उपर कोई भी नकारात्मक शक्ती हावी नहीं हो पाएगी आने वाले समय में धन संपत्ती के मामले में स्थितियां गंभीर रहेंगी लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो भी काम शुरू करें उसे उसी दिन खत्म करें अगर काम को बाद में करने का विचार आए तो समझ लें कि वह काम हमेशा के लिए पेंडिंग में रह जाएगा ग्रह गोचर की शुभ स्थिति में यह ग्रह आपको हर तरफ से लाभ दिलाने का प्रयास करेगा समय हमारे हाथ में जरूर आता है लेकिन उसका लाभ उठाना बहुत कम लोग जानते हैं वीडियो में अंत तक बने रहे हम आपको बताएंगे कि कौन सा मौका मिलेगा और इसका लाभ कैसे उठाना है दोपहर से पहले का समय आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है लेकिन दोपहर के बाद का समय आपके लिए सोने पर सुहागा होगा अगले 48 घंटे में आपको ऐसा अनुभव होगा कि समय बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है आपको भी समय के साथ चलना है और तेजी से कार्य करना है फिर देखिए कैसे सफलता और कामयाभी आपकी चौकट चूमती है आज के दिन आपका भाग्य आपके साथ है आज आप कुछ ऐसा कर सकते हैं जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा आपके सभी प्रयासों में भाग्य आपका साथ देगा आपको पता है कि मेहनत से ही सफलता मिलती है आज आप अपने समर्पन की बदौलत कुछ भी हासिल कर पाएंगे आज ठंड और बुखार से परेशान हो सकते हैं इसलिए बाहर जाते हुए सावधान रहे ठंड की समस्या छोटी हो सकती है लेकिन यह कई दिनों तक आपको परेशान कर सकती है इसलिए आज की इस महत्व पूर्ण जानकारी को ध्यान से सुने आपके लिए एक बहुत बड़ी खुश खबरी है पूरे बारह करोड की संपत्ती आपके हाथ लग सकती है लेकिन ध्यान रहे जोश में आकर होश मत खोना और इस मौके को अपने हाथ से जाने मत देना आने वाले 48 घंटों में आपके जीवन में ऐसी घटनाएं घटने वाली हैं जिन्हें सुनकर आप चौक जाएंगे तैयार हो जाएए क्योंकि आपके लिए एक बहुत बड़ी गुप्त खबर और रहस्यमई जानकारी लेकर आएं हैं अगले 48 घंटों में यह गुप्त खबर आपको हर हाल में मिलकर रहेगी क्योंकि उपर वाले प्रभुश्री राम जी का आदेश आ चुका है इस खुश्खबरी से आपका जीवन बदल सकता है और आपका भाग्य उदय हो सकता है यह खुश्खबरी प्रभुश्री राम जी के आशीरवाद से ही आपको मिलने वाली है ऐसी खुश्खबरी जिसके बारे में आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा आप खुद कह उठेंगे कि हमारी तो किस्मत खराब थी हमें तो फूटी कौडी भी नहीं मिल रही थी लेकिन अब इतनी बड़ी खुश्खबरी और सर्प्राइज कैसे मिल सकता है यह सब प्रभुश्री राम जी की लीला है अगले 48 घंटे में आपको दो बड़ी खुश्खबरी मिलने वाली है और पूरे 12 करोड की संपत्ती हाथ लगेगी यह वीडियो बहुत ही खास और महत्तो पूर्ण है इसलिए इसे शुरू से अंत तक जरूर देखें प्रभुश्री राम जी के आशीरवाद से अब आपकी लोटरी लग चुकी है अगले 48 घंटों में खुश्खबरी का कॉल आने वाला है इसलिए सभी काम छोड़ कर इस वीडियो को देखना ना भूले आपकी तूटी भूटी किसमत समवर जाएगी ध्यान रखें कोई आसपास ना हो तभी वीडियो देखें और भूल कर भी इस वीडियो को मिस ना करें वरना ये बड़ी खुश्खबरी आपको नहीं मिल पाएगी और लोग इसका फाइदा उठा कर चले जाएंगे ये खुश्खबरी आपकी जिंदगी और भविश्य को बदल सकती है आपकी कुंडली में कई शुभ योग राज योग और धन योग का निर्मान हो रहा है इसलिए ये खुश्खबरी आपको मिल रही है जी हाँ बता दें कि अगले 48 घंटे के अंदर आपको एक बहुत बड़ी गुप्त खबर मिलने वाली है इसलिए मेरे प्यारे मित्रों पूरे घर को ताला लगा कर वीडी वीडियो देखना कैमरा बिलकुल खाली हो और आप बिलकुल अकेले हो तभी आज की इस वीडियो को शुरू करना शुरू से अंत तक वीडियो देखना ताकि यह मौका और इसका लाब केवल आपको ही मिले आपकी बता दें कि मर्यादा पुरुशोत्तम प्रभुश्री राम जी के आशीरवाद से अब आपकी किस्मत बदलने वाली है अगले 48 घंटों में बहुत बड़ा परिवर्तन और बदलाव होने वाला है जो सब को चौका देगा आपके जीवन में बहुत बड़ा चमतकार होने वाला है जिसे देख कर आपका पूरा परिवार खुशी से जूम उठेगा आपकी आँखों से खुशी के आंसू बहने लगेंगे क्योंकि आपके दोनों आँखों से खुशी की गंगा बहने वाली है मैं मजबूरी में इतनी बड़ी खुशखबरी और सच्चाई बता रहा हूँ वरना यह खुशखबरी आपको कोई नहीं बताता आज केवल और केवल नसीब वाला ही इस वीडियो को शुरू से अंत तक देख पाएगा जिनकी किस्मत अच्छी होगी क्योंकि अब आपकी जिन्दगी बदलने वाली है अब आपकी जिन्दगी पहले जैसी नहीं रहेगी आपके जीवन में खूब सारा धन दौलत रुपया पैसा गाड़ी बंगला घर द्वार इजज़त मान प्रतिष्ठा वा अन्य सभी प्रकार के सुख मिलने वाले हैं अब आप जो चाहेंगे वह खरीद सकते हैं आपके दुश्मन आपकी तरक्की और काम्याबी देख कर तडप जाएंगे उनकी रातों की नींद और दिन का चयन गायब हो जाएगा प्रभुश्री राम जी के आशीरवात से आपको बड़े-बड़े लाब, खुश्खबरी और सफलताएं मिलेंगी अब आपके आसपास की सब सभी चीजें बदलना शुरू हो जाएंगी आपकी जिन्दगी राजाओं की तरह होने वाली है, क्योंकि देव गुरू ब्रहस्पती की चाल पूरी तरह से बदल गई है जब किसी के जीवन में इतने बड़े बदलाव आते हैं, तो खुशी से वह इंसान फूले नहीं समा अब ऐसा ही आपके जीवन में होने वाला है, जिस इंसान को उम्मीद से ज्यादा मिलने लगता है, वह खुशी से रोने लगता है आप भी खुशखबरी सुनकर पागल मत हो जाना क्योंकि मुझे पता है, इतनी बड़ी खुशखबरी और इतना बड़ा बदलाव आपके जीवन में पहली बार हो रहा है आपको भी लगेगा कि कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा हूँ, लेकिन यह कोई सपना नहीं है और नहीं कोई अफवाह यह बिलकुल हकीकत है, आपके आने वाले 48 घंटों में यह सब सच्चाई का पता लग जाएगा यह समय खुशिया मनाने और ईश्वर को याद करने का है, भगवान की महिमा और लीला आप अपनी आँखों से देखेंगे आने वाले 48 घंटों में आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है, इसलिए इस महत्वपूर्ण ज्योतिश कार्यक्रम को शुरू से अंत तक जरूर देखें क्योंकि ऐसा महा संयोग आपकी कुंडली में फिर कब बनेगा, इसका कोई ठिकाना नहीं है, जिस चीज के बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं था, वह चीज अब आपको एक जटके में मिलने वाली है, प्यारे दोस्तों आपके घर पर एक देवता का साया है, जी हाँ, प आपका पूरा जीवन बरबाद हो जाएगा, प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, पिछले बारह सालों से यह देवता आपके घर में रह रहा है, और आपका पूरा परिवार का अच्छे से खयाल रख रहा है, वरना प्यारे दोस्तों, अभी तक आपका जीवन का नाम और मिट गया रहता क्योंकि प्यारे दोस्तों आपके पीछे एक बहुत बड़ा दुश्मन हाथ धोकर पड़ा है। प्यारे दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके घर परिवार के साथ कोई घटना ना हो। सके देदो वरना आपका जीवन का अंत निश्चित है। आपका जीवन समाप्त हो जाएगा। आपका जीवन पूरी तरह से बरबाद हो जाएगा। प्यारे दोस्तों आज इस वीडियो में बहुत महत्योपूर्ण जानकारी आपको बताएंगे। इसलिए दिमाग को शांत करके और घर का खिड की दर्वाजा बंद करके पूरा वीडियो देखना। प्यारे दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ेंगे और एक-एक जानकारी आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन सबसे पहले में आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूँ। अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किये हैं तो वीडियो को लाइक कर दें क्योंकि प्यारे दोस्तों इतना खास और महत्यपूर्ण जानकारी जुटाने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है। उसके बाद आपके लिए इतना महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते हैं जो कि बिलकुल फ्री होता है और इसके बदले बस आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप मेरे वीडियो को लाइक कर दें। साथ ही नाग देवता का जो भी सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं वे सभी लोग कमेंट बॉक्स में जय नाग देवता अवश्य लिखें। आपका दुश्मन का नामो निशान मिटा देगा। दुश्मन को रोड पर ले आएगा और आपको दुश्मन से छुटकारा दिलाएगा। जी हाँ प्यारे दोस्तों आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं ऐसा ही अब होने वाला है और आपके लिए स्वर्ग का दर्वाजा खुलने वाला है। यह बात आप लिख करके रख लो बस आपको यह एक चीज मंदिर में जाकर दान कर देना है जो आगे इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों आज वह होगा जो आज से पहले कभी नहीं हुआ है। जी हाँ प्यारे दोस्तों ऐसा ही कुछ आपके आँखों के सामने होने वाला है। अब पाप का सजा दुश्मन को मिलकर रहेगा। रातों रात आपका जिंदगी बदल जाएगा। अगले 48 घंटे के अंदर नाग देवता के मंदिर जाकर एक कटोरी दूद अवश्य चढ़ाएं। मैं आपको लिख कर देता हूँ। आपका किस्मत का पासा पलट जाएगा और आपको चारों तरफ से खुश खबरी ही खुश खबरी मिलेगा। प्यारे दोस्तों आपको बता दें। जिस चीज का इंतजार आप सालों से कर रहे थे वह समय आ चुका है। इंतजार की घडियां समाप्त हो चुका है और काम्याबी की घडि पास आ चुका है। अब गाव मोहले में आपका ही नाम का डंका बजेगा। अब आपका ही नाम का चर्चा होगा। इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आपको कितनी बड़ी काम्याबी मिलने वाला प्यारे दोस्तों, यह एक देवता परचाई बनकर आपके साथ घूम रहा है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, यह देवता आपको कुछ देना चाहता है, इसलिए प्यारे दोस्तों, खुशी मनाने की तैयारी कर लो, अब खुशियां मनाने का समय आ चुका है, यह देवता आपको धन से माला माल कर देंगे जी हाँ प्यारे दोस्तों इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है प्यारे दोस्तों आपको बता दें कल युग में पहली बार ऐसा बड़ा भयानक चमतकार होने वाला है प्यारे दोस्तों इस देव का साया जीवन भर अब आपके उपर रहने वाला है प्यारे दोस्तों, यह देवता आपको एक साथ पांच बड़ी खुश्खबरी देंगे। प्यारे दोस्तों, मेरा बात जिन जिन लोगों को मजाक लग रहा है, उन लोगों को बता देना चाहूंगा कि यह कोई मजाक नहीं है, इसे मजाक समझने की भूल मत करना, वरना प्यारे दोस्तों, जिन्दगी भर रोना पड़ेगा, जिन्दगी भर आपको खून का आंसु ब बड़ा बवाल होगा। लेकिन प्यारे दोस्तों अगर आप कर्म नहीं करेंगे तो जो ब्रह्मा ने आपका कुंडली में लिखा है जो आपका किस्मत में लिखा है वह भी आपको नहीं मिलेगा। 48 घंटे के अंदर आप अपने किस्मत को बदल सकते हैं। इस समय अंतराल में आप अपना किस्मत को बरबाद कर सकते हैं। अब यह आपके उपर डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार अगले 48 घंटे का समय को उपयोग करते हैं। प्यारे दोस्तों अगर अगले 48 घंटे का समय आप सही से उपयोग करेंगे तो आप राजा बन जाएंगे। यह बात आप लिख करके रख लो। लेकिन प्यारे दोस्तों अगर अगले 48 घंटे का समय आप गलत कामों के लिए उपयोग करेंगे तो आप भिखारी बन जाएंगे। इस बात की गारंटी है आपको भिखारी बनने से दुनिया का कोई भी ताकत रोक नहीं पाएगा। आपको बताने वाले हैं लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूँ अगर अभी तक आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किये हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। साथ ही प्यारे दोस्तों कैलाश परवत का स्वामी महादेव जी का जो भी सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं उन लोगों से हाथ जोड़कर निवेदन है नीचे कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय बाबा भोलेनात थ जरूर लिखें। साथ ही प्यारे दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएं। इस चैनल पर आपको रोजाना ज्यानवर्धक जानकारी देखने को मिलेगा। कर्म करता है उनको वैसा ही फल मिलता है। परंतु कर्म का फल सभी को मिलता है। जो बुरा कर्म किया रहता है उसके साथ परच्छाई बनकर यमराज घूमते हैं और उसे सजा देते हैं। लेकिन जो व्यक्ति अच्छा कर्म करते हैं उनके साथ देवों का देव महादेव ज उसके उपर महादेव जी का साया रहता है और आपने भी बहुत अच्छे अच्छे कार्य किये हैं अपने लोगों का बहुत ज्यादा मदद किया है आप कभी भी बेवजह किसी से लडाई जगडा करते हैं आप भगवान पर भी विश्वास रखते हैं आप लोगों के दिलों म बसते हैं और जो लोगों के दिलों में बसते हैं वह इंसान महादेव के दिलों में बसते हैं और यही कारण है कि महादेव जी आपके साथ परचाई बनकर रहते हैं इसलिए महादेव जी का साया हमेशा आपके उपर रहता है और अब महादेव जी ने एक बहुत बड़ा फैस लिया है क्योंकि प्यारे दोस्तों आप अपने जीवन में बहुत गरीबी जेले हैं, आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा दुख और कष्ट सहे हैं, लिकिन प्यारे दोस्तों अब और नहीं, अब समय आ चुका है। बदलाव का अब आपका समय का पहिया घूमने वाला है अब आपका जीवन का परिवर्तन होने वाला है और आप करोड़ पती बनने वाले हैं जी हाँ प्यारे दोस्तों महादेव जी के आशीरवाद से अब आप करोड़ों का मालिक बनने वाले हैं लेकिन प्यारे दोस्तों, इसके लिए आपको पूरा वीडियो आखिरी तक देखना होगा। प्यारे दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए राम बान साबित होगा। बस आप इस वीडियो को एक बार पूरा देख लीजिए। प्यारे दोस्तों, महादेव के आशीरवाद से आपका घर धन दौलत से भर जाएगा महादेव जी के आशीरवाद से आपको कल युग की सारी खुशिया मिलेंगा क्योंकि प्यारे दोस्तों महादेव जी का आशीरवाद जब किसी व्यक्ति पर पड़ जाता है तो उसका जोली खाली नहीं रहता है इसलिए प्यारे दोस्तों अब आपका जोली पूरी तरह से भर जाएगा लेकिन प्यारे दोस्तों ध्यान रहे अगले 48 घंटे तक आपको किसी से भी लड़ाई जगडा नहीं करना है 48 घंटे तक आपको अपना दिमाग को पूरा शांत रखना से किसी भी प्रकार की वाद विवाद में आपको नहीं पढ़ना है क्योंकि प्यारे दोस्तों 48 घंटे तक महादेव जी का नजर आपके उपर बना रहेगा ऐसे में प्यारे दोस्तों अगर आपसे कोई गलती हो जाता है तो महादेव जी आपसे नाराज हो जाएंगे और आपके सपनों पर पानी फिर जाएगा इस बात का ध्यान रखना प्यारे दोस्तों आपको कुंडली देखकर बागेश्वर बाबा खुद हैरान हो चुके हैं क्योंकि प्यारे दोस्तों आपका कुंडली में एक पुरुष और दो औरतों के नाम निकला है जो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है यह तीनों लोग मिलकर आपका जीवन बरबाद करना चाहता है जी हाँ प्यारे दोस्तों आप बिलकुल सही सुन रहे हैं ये तीनों लोग मिलकर आपका मौत का शडियंत्र रच रहा है। प्यारे दोस्तों आपको बता दें, अगले चार दिनों में आपके साथ बहुत बड़ा भयानक घटना होने वाला है। बहुत बड़ा भूचाल आपकी जिंदगी में आने वाला है। जी हाँ प्यारे दोस्तों, आप बिलकुल सही सुन रहे हैं। और नीचे कमेंट बॉक्स में जैमा भदरकाली अवश्य लिखें। यही नहीं रुकने वाला है। यह तीनों लोग एक कदम और आगे बढ़ाएंगे और आपका पूरा परिवार के उपर हमला करेंगे। आपके पूरे परिवार के उपर जादू टोना करेंगे और आपका पूरे परिवार को भी बरबाद करके रख देगा। जी हाँ प्यारे दोस्तों, आप बिलकुल सही सुन रहे, ऐसा ही कुछ यह तीनों लोग मिलकर आपके परिवार के साथ करने वाले है प्यारे दोस्तों, यह तीनों लोग मिलकर आपका परिवार को अपने माया जाल में फंसना शुरू कर दिया है और इस बात की आप लोगों को जरा भी खबर नहीं है आप इस बातों से पूरी तरह से अंजान हैं प्यारे दोस्तों आपको बताते हैं कि यह बात सुनकर आपको बहुत ज्यादा हैरानी होगा कि यह औरत आपके आसपास ही रहती है और एक औरत तो आपके घर में ही बैठा हुआ है और यह एक पुरुष आपके रिष्टेदार में है जो आपको पूरी तरह से बरबाद करने का प्लानिंग कर चुका है लेकिन प्यारे दोस्तों आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है क्योंकि प्यारे दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको जो बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है उससे आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा बस आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना है प्यारे दोस्तों खुशखबरी सुनकर बेहोश हो जाओगे इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है लेकिन प्यारे दोस्तों वीडियो को आपको शुरू से लेकर आखिरी तक देखना होगा वीडियो बिलकुल भी मिस मत करना वरना प्यारे दोस्तों ये दो और एक पुरुष आपके उपर नजर गड़ाए बैठा है ये तीनों लोग मिलकर आपका जान ले लेगा अगर अपना खैरियत चाहते हो तो वयो आपको पूरा देखना होगा प्यारे दोस्तों आपको बता दे ये तीनों दुश्मन मिलकर आपके उपर जादू ठोना कर रहा है और एक अगोरी बाबा से भी जादू ठोना करवा रहा है और आपके उपर किस प्रकार से जानलेवा हमला करना है, किस प्रकार से आपका परिवार को बरबाद करना है, किस प्रकार से आपका परिवार को रोड पर लेकर आना है, इन सभी के बारे में प्लान कर चुका है, इन सभी के बारे में शडियंत्र रच चुका है प्यारे दोस्तों आपको बता दसिर्फ चार दिन बचा हुआ है चार दिनों के अंदर आपको सावधान हो जाना है नहीं तो प्यारे दोस्तों यह तीनों दुश्मन मिलकर आपके उपर बहुत बड़ा हमला करेंगे और आपका जिंदगी तबाह करके रख देंगे प्यारे दोस्तों आपको बता दें इस घटना से आपको बचाना है इस घटना से बचने की जरूरत है आपको तो प्यारे दोस्तों इस घटना से आप कैसे बच सकते हैं इसके बारे में संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं साथ ही प्यारे दोस्तों आपको यह भी बताएंगे कि इन तीन न दुश्मन का असली नाम क्या है और क्यों आपके पीछे पड़े हैं यह तीनों लोग आपसे क्या चाहते हैं इसके बारे में अच्छा विश्रलेशन करने वाले हैं और आपको एक-एक जानकारी सटीक बताने इसलिए प्यारे दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर आखरी तक देखना प्यारे दोस्तों आपको बता दें यह जो तीनों दुश्मन आपके पीछे पड़ा है यह तीनों दुश्मन आपका बहुत पुराना दुश्मन है यह तीनों लोग पिछले आठ सालों से आपके जान के पीछे पड़े हैं पिछले थर सालों से ये तीनों लोग मिलकर आपके ऊपर कई बार जादू ठोना किया है कई बार आपके ऊपर जादू ठोना करके आपका काम बिगाडने का प्रयास किया है और कई बार आपका दुश्मन अपना मकसद में काम्याब भी हुआ है प्य पूरी मुसीबत ऐसा आपके जीवन में आ गया, जिस वजह से आपका वह काम पूरी तरह से बिगड़ गया, और आप यह सोच कर ऐसी घटना को भुला देते हैं, कि हमारा किस्मत ही खराब है, शायद इसलिए यह काम पूरा नहीं हो पाया, शायद इसलिए यह काम पूरा होते होते रह गया, लेकिन आप कभी इसके ऊपर अच्छे से जांच परताल नहीं करते हैं, कभी भी इसके ऊपर आप अपना ठोस कदम नहीं उठाते हैं, कि आपके साथ अचानक ऐसे कैसे हो सकता है, इसका मुख्य कारण क्या है, किस वजह से आपके साथ अचानक इतना बड़ा और भयानक घटना हुआ, इसके बारे में आपने बिलकुल भी कोई भी जांच परताल नहीं किये, जिस आपके साथ ऐसा घटना हुआ था, उस समय अगर आप किसी अगोरी बाबा से मिलकर यह पता लगाते कि आखिर अचानक आपके साथ ऐसा बड़ा घटना कैसे हुआ, तो आपको इस बारे में पूरा जानकारी मिल जाता, और आप बहुत पहले इन लोगों से सतर्क हो जाते, बहुत पहले इन लोगों से आप सावधान हो जाते, और अब आपको इन लोगों से कोई भी खतरा देखने को नहीं मिलता, इन लोगों से आपको बिलकुल भी खतरा नही और अभी तक आप अपने जीवन में काफी आगे बढ़ गए रहते लेकिन प्यारे दोस्तों जो हो गया सो हो गया अब उसके लिए रोना रोने से कुछ नहीं होने वाला है अब आगे क्या करना है इसके बारे में सोचिए प्यारे दोस्तों यह तीनों लोग आपका दुश्मन है जो आपका जिंदगी बरबाद करना चाहता है और यह एक देवी हमेशा आपकी जान की रक्षा कर रही है इस देवी की कृपा से आपका किसी ने बाल भी बांका नहीं कर पाया है वरना प्यारे दोस्तों अभी तक आप आपका जिन्दगी पूरी तरह से बरबाद हो गया रहता, अभी तक आपका जिन्दगी मिट्टी में मिल गया रहता, आप बहुत किस्मत वाले हैं, बहुत भाग्यशाली हैं, जो आपके उपर इस देवी मा की आशीरवाद है। जो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है, जो आपका सबसे बड़ा शत्रु है। उसका नाम आपको इस वीडियो में बताएंगे ताकि इन लोगों से आप सावधान रह सके, इन लोगों से आप बचकर रह सके, ताकि इन लोगों का काली नजर आपके उपर ना पड़े और आप आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करें। इसलिए प्यारे दोस्तों पूरा वीडियो ध्यान से देखना और पूरा वीडियो अंत तक देखना। आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। बाला जी महराज के आशीरवाद से आपकी कुंडली में तीन महायोग का निर्मान हो चुका है। इसे मजाक समझने की गलती मत करना। वरना प्यारे दोस्तों, जिन्दगी भर पच्टाते रहोगे, जिन्दगी भर खून का आशू रोना पड़ेगा। यह बात लिख कर रख लो प्यारे दोस्तों, आपको बता दें। मेरा भविश्यवानी ग्रिह गोचर के आधार पर आधारित होता है, जो की कभी गलत नहीं होता है। प्यारे दोस्तों, अब आपका जीवन का असली खेल शुरू होने वाला है। अब आपका जीवन में बड़ा टहल का मचने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आपकी सुखी संसार उजड़ने वाला है। ऐसा भयानक घटना आपके जीवन में दस्तक देने जा रहा है। अगर इस भयानक घटना से बचना चाहते हैं, तो सब काम धंधा छोड़कर पहले इस वीडियो को देखें। उसे लेकर आखरी तक जरूर देखना प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूँ। इतना अच्छा और महत्वपूर्ण वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है। और आपको वीडियो को लाइक करने में एक सेकेंड भी नहीं लगेगा। इसलिए प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किये हैं, तो वीडियो को लाइक कर दें प्यारे दोस्तों। ऐसा वीडियो बार बार नहीं बनता है ये वीडियो आपके लिए बहुत खसरा महत्वपूर्ण साबित होगा प्यारे दोस्तों आपको बता दें सिर्फ 48 घंटे के अंदर जो खेल आपका कुंडली में शुरू होने वाला है ऐसा खेल कलियुग में पहली बार होने जा रहा है ऐसा खेल आप जीवन में कभी नहीं देखे होंगे प्यारे दोस्तों आपको बता दें ये जो आपका कुंडली में चमतकारी खेल होने वाला है ये खेल पूरे 50 साल बाद आपका कुंडली में होने जा रहा है प्यारे दोस्तों अगर समय रहते आप इस वीडियो को पूरा जैसा खुशी मिलेगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, प्रभुश्री राम जी ने आपके लिए भेजा है, गुप्त संदेश, यह गुप्त संदेश, सुनते ही आप खुशी से नाचने लगेंगे। क्योंकि प्यारे दोस्तों, अगले 48 घंटे के अंदर खुश खबरी ही ऐसा मिलने वाला है, प्यारे दोस्तों, एक दो करोड नहीं बलकि पूरे 50 करोड रुपए हाथ लगेगी। भी व्यक्ती समझ लेगा, उसका किस्मत ही बदल जाएगा और वह व्यक्ती करोड पती बन जाएगा। इस बात की गारंटी तो प्यारे दोस्तों, प्रभुश्री राम का ऐसा कौन सा संकेत है, जिसे आपको पहचान की जरूरत है, इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। लेकिन प्यारे दोस्तों, ध्यान रहे, चाहे कुछ भी हो जाए, परंतु ये राज की बात किसी को पता नहीं चलना चाहिए, ये राज की बात राज ही रहना चाहिए, जी हाँ प्यारे दोस्तों, ये राज की बात किसी के कानों तक नहीं जाना चाहिए, प्यारे दोस्तों आपको बता दें सिर्फ 48 घंटे के अंदर प्रभू श्री राम का सेवक श्री हनुमान जी आपके घर दस्तक देने वाले प्रभू श्री राम का सेवक हनुमान जी का चरण आपके घर आंगन में पढ़ने वाला है इसलिए प्यारे दोस्तों सबसे पहले आपसे विनती करना चाहेंगे कि अपने घर की साफ सफाई पर विशेश ध्यान दें घर की साफ सफाई में बिल्कुल भी कमी नहीं होना चाहिए किसी भी प्रकार की गंदगी घर में नहीं होना चाहिए घर का एक एक कोना अच्छे से साफ होना चाहिए नहीं तो प्यारे दोस्तों आपका जीना हराम हो जाएगा